नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है Udaipur Classes में। कि हिम्मत मत खोना लाडले, तुझे तो अभी बहुत आगे जाना है। कि हिम्मत मत खोना लाडले, तुझे तो अभी बहुत आगे जाना है। और जिन्होंने कहा था ना कि तेरे बस का नहीं, उनको भी हम करके दिखाएंगे। तो आप सभी का स्वागत है, गुड मॉर्निंग, जय श्री कृष्ण। रोजाना अपनी साढ़े नौ बजे क्लास होती है, परंतु आज bstc admit card के बारे में वीडियो डाला, उस कारण से थोड़ी अपनी क्लास लेट हो गई। कोई दिक्कत नहीं, इस क्लास के अंदर पचास क्वेश्चन पर चर्चा करने वाले हैं और वो पचास क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम में टपकने वाले हैं। तो आपके सामने फर्स्ट क्वेश्चन है कि धौलपुर में गंधमादन पर्वत का कौन सा प्रसिद्ध हिंदू तीर्थ स्थल है? तो आपका क्या हो जाएगा? मचकुंड धौलपुर। क्या बात है गुरुजी, मजो आ गया प्रश्न फर्स्ट के अंदर स्टार लगा दो बेटा, एग्जाम में टपकने वाला है। कि गेब सागर, गेब सागर आप सभी को तो पता है कहाँ है, ये आपका है डूंगरपुर के अंदर। कहाँ है? डूंगरपुर के अंदर। और झीले, झील के तट पर स्थित ज्ञानेश्वर जी वाले के किस नाम से जाना जाता है? तो वो आपका हो जाएगा किस है? एक थमीला महल के नाम से। क्या बात है गुरुजी, यहाँ पे डी हो जाएगा, स्टार लगा दो बेटा, सबके अंदर स्टार लगाने आपको। बुद्ध की पच्चीसवीं जयंती पर सन उन्नीस सौ छिहत्तर में स्थापित अशोक विहार किस जिले से है? अजमेर, अलवर, झालावाड़, जयपुर। तो गुरुजी यहाँ पे आपका हो जाएगा उन्नीस सौ छिहत्तर में अशोक का कहाँ पे हुआ था? आपका अजमेर में हुआ था। सभी विद्यार्थी एक बार क्लास को शेयर कर दो, अपने स्टेटस लगा दो व्हाट्सएप पे और दिखा दो अपना जलवा। कि मुनि का, मिनी का पुष्कर, अरे गुरुजी राजस्थान का पुष्कर तो सबको पता है कि पुष्कर अजमेर में, परंतु एग्जामिनर यहाँ पे प्रश्न ऐसे पूछ सकता है कि मिनी का पुष्कर, तो आप क्या बनाओगे? दानेश्वर जी के मंदिर के नाम से प्रसिद्ध है। यहाँ पे बिल्कुल आपका सी हो गया। योगी मोनिका का, दिलकुश का है, कमलेश का, सुरेश का, मुकेश गुजर का, अर्पण का, सभी का सही आ रहा है। चलो अगला प्रश्न, ये आ गया आपके बीच में अगला प्रश्न कि अकबर द्वारा र-, सॉरी अकबर द्वारा अजमेर का मुगल साम्राज्य में कब मिलाया था? सोलह सौ अस्सी में, पंद्रह सौ छप्पन में, पंद्रह सौ अट्ठावन या पंद्रह सौ पिचहत्तर। क्या बात है गुरुजी, क्वेश्चन नंबर पाँच का यहाँ पे हो जाएगा पंद्रह सौ अट्ठावन में। क्या बात है, मजो आ गयो, मजो आ गयो ना। शेयर कर दिया करो बेटा, सभी एक बार शेयर कर दो। अरे जल्दी से लाइव कितने लेके जाओ, लाइव आप पाँच सौ लेके जाओ, जल्दी से एक बार सभी के सभी शेयर कर दो दमादम तरीके से। कि चंद्र प्रभु जी का मूर्ति संबंधित है किससे? वैष्णव से, जैन से, राजपूत से, लालदास जी से। क्या बातें हैं चंद्र प्रभु का। और गुरुजी यहाँ पे आपका हो जाएगा जैन संप्रदाय से। क्या बात है, यहाँ पे बी आ गए। चलो भाई बहुत अच्छी बात है, बी आ गए। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन में। गुरुजी तुरताई माता के नाम से प्रसिद्ध, तुरताई माता, अरे भाई ये तो सबको पता है, त्रिपुरा सुंदरी तुरताई माता, वो कहते हैं आपकी त्रिपुरा सुंदरी को हैं। और पाछालन जाता की कुल देवी है, वसुंधरा राजा की आराध्य देवी है। क्या बात है गुरुजी, यहाँ पे बी आ गए, कमलेश का, दिनेश का, मुकेश का है, सुरेश का, पूजा का। चलो भाई बहुत अच्छा। कामा भरतपुर में वैष्णव के कौन से आराध्य देव का प्रसिद्ध मंदिर है? कामा भरतपुर में चंद्र प्रभु जी का, गोगा जी का, गोकुल चंद्र जी का या कृष्ण चंद्र जी का। क्या बात है।
और यहाँ पे आपका हो जाएगा गोकुल चंद जी का। कहाँ पे? कामा भरतपुर में। क्या बात है गुरुजी, कामा कहाँ है? भरतपुर में। अगला प्रश्न, भरतपुर के गोपाल सागर झील में स्थित गोपाल जल महल किस द्वारा निर्मित है? अरे भरतपुर की बात करें और गोपाल सागर झील में गोपाल जी का जल महल है, वो किसके निर्मित करवाया था? सूरजमल ने, गोपाल सिंह ने, अकबर ने या महंत सिंह दिया ने? क्या बात है। और क्वेश्चन नंबर नौ का आपका हो जाएगा भरतपुर का राजा कौन था? सूरजमल जाट था, तो इन्हीं ने इसका निर्माण करवाया था। अगला प्रश्न, भरतपुर में अन अनगिनत करबाहों का कब्र खा होगा किससे कस्बे के पास में है? वेर में, बयाना में, डिंग में, कामा में? बताओ भरतपुर की बात करें। क्वेश्चन नंबर दस, यहाँ पे हो जाएगा बयाना। बयाना कहाँ है गुरुजी? आपका भरतपुर में। चलो अगला प्रश्न, रिवीजन करने का समय बेटा। किस तीर्थ स्थल को उत्तर तोतादी माना जाता है? पुष्कर, गलताजी, नाथद्वारा या केशवराज जी? क्या बात है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का आपका हो जाएगा गलता, और गलता कहाँ है गुरुजी? ये आपका है जयपुर के अंदर। अगला प्रश्न बेटा, यहाँ पे बी आ गए सबका, वेरी गुड। जल्दी जल्दी एक बार सभी के सभी शेयर कर दो कि ना संघर्ष ना तकलीफ तो क्या खाक मजा है गुरु, कि ना संघर्ष ना तकलीफ तो क्या खाक मजा है गुरु। अरे बड़े बड़े पत्थर थम जाते हैं जब आग लगी हो अपने सीने में। नेक्स्ट, जयपुर के निम्न में से किस स्थलों का निर्माण स्वतंत्रता के पश्चात किया था? बताओ। जंतर मंतर, राम रामबाग, सवाई मानसिंह संग्रहालय या जय निवास उद्यान? क्या बात है, बताओ। तो जंतर मंतर का तो सत्रह सौ कब किया था? आपको पता होगा सत्रह सौ कब किया था? ये तो आपके बाद पहले किया था, हैं आपकी स्वतंत्रता के बाद में वाले, तो आपका हो जाएगा सवाई मानसिंह संग्रहालय। क्या बात है। और ये कहाँ है आपका? जयपुर में। अगला प्रश्न, आमे आमेर के महल की शैली में बने हैं। ये भाई साहब ये प्रश्न इतना मोस्ट हो गए ना एग्जाम में, बार बार डाला हर एग्जाम में। आमेर के महल किस शैली में बने हुए, तो आपका क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तेरह, और यहाँ पे आपका स्टार हो जाएगा हिंदू और मुस्लिम शैली में, हिंदू मुस्लिम शैली में, ठीक है ना। अगला प्रश्न, सोरता का मेला लगता है, सोरता का मेला भीलवाड़ा में, कोटा में, बूंदी में, राजसमंद में। क्वेश्चन नंबर चौदह, और चौदह का आपका हो जाएगा सोरत का मेला लगता है गुरुजी आपका भीलवाड़ा में। हैं अन्नो मिल गई रे मने जानू मिल गई है। सॉन्ग बहुत गाते हो ना, इसका आंसर बताया करो। बहुत आप एक्टिंग करते हो ना कि सर मेरा जानू का नाम ले लो, मरे उसका नाम ले लो। अरे जानू फानू छोड़ दे बेटा, पढ़ ले, आठ अक्टूबर को पेपर है, जानू नहीं आएगी तेरे पेपर देने हैं। सर एक बार मेरा जानू का नाम ले लो, तेरा जानू का नाम ले लेंगे, ठीक है, चिंता मत कर। कि महादेव वाला मंदिर किस जिले में स्थित है? महादेव वाला मंदिर धौलपुर में, करौली में, दौसा में, जयपुर में। क्या बात है गुरुजी। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में तो स्टार लगाऊं या नहीं लगाऊं? अरे लगा दे बेटा, दौसा में महादेव वाला मंदिर कहाँ है? तो दौसा में। क्या बात है। चांद बावड़ी क्या है? दौसा में आभानेरी। अगला प्रश्न, राजस्थान में बरली शिलालेख दूसरी शताब्दी में को सबसे पुराना शिलालेख कहाँ जाता है? बरली किस जिले में स्थित है? क्या बात है, उदयपुर, जयपुर, अजमेर। और यहाँ पे क्या हो जाएगा जल्दी बताओ रे, हैं? क्वेश्चन नंबर सोलह, और सोलह का यहाँ पे आपका हो जाएगा सी, अजमेर के अंदर। कहाँ है बरली शिलालेख आपका? अजमेर में। अगला प्रश्न, एशिया की सबसे बड़ी तोप किस जिले में? अरे भाई एशिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की बात करें तो गोविंद सागर झील, और उसके बाद अपनी जयसमंद। परंतु इसमें तोप किस जिले में, तोप की बात करें बेटा, तोप कहाँ पे है बताओ एशिया की? हाँ सत्रह का आपका हो जाएगा जयगढ़ दुर्ग में। एशिया की सबसे बड़ी तोप कहाँ रखी गई है? तो आपके जयगढ़ में। क्या बात है गुरुजी, दमादम तरीके से प्रश्न आ रहे। हिंदू देवी देवता का अजायब घर किस दुर्ग में कहा जाता है? हिंदू देवी देवता का अजायब घर, क्या बात है। रणथंभौर, चित्तौड़, मेहरानगढ़ या फिर सोनार का किला, क्या बात है। क्वेश्चन अठारह, और यहाँ पे आपका हो जाएगा चित्तौड़ दुर्ग। इसका निर्माण किसने कराया बताओ? राणा कुंभा ने करवाया था ना। अगला प्रश्न, पुरातत्व के महत्वपूर्ण धूलकोट नामक स्थान कहाँ पे है? धूलकोट चौराया, धूलकोट चौराया है वो कहाँ पे है बताओ रे? ये आपका हो जाएगा उदयपुर में। और इसी धूलकोट चौराहे से आपकी आयड़ नदी निकलती है, और आपकी आयड़ सभ्य आयड़ सभ्यता भी कहाँ है? आपके उदयपुर में, धूलकोट चौराहे, ठीक है। रेत का टीला है। चलो अगला, निम्नलिखित स्थान में से एक ऐसा कौन सा स्थान है जहां पर भारत की दो महत्वपूर्ण नदियां उत्पन्न होती हैं, जिनमें से एक उत्तर की ओर बहती है और दूसरी ओर बहती हैं, दूसरी ओर बहती हैं, और एक अन्य महत्वपूर्ण नदी है जो सात बंगाल की खाड़ी में विलीन हो जाती हैं, दूसरी नदी अरब सागर की ओर बहती है। क्या बात है, इतना गजब का प्रश्न है। वैसे इतना हार्ड प्रश्न आपके लिए नहीं आएगा, इतना कठिन, फिर भी इसको एक बार देख लो। ये हो जाएगा अमरकंटक, ठीक है ना। यहाँ पे बिल्कुल आपका एक रेक स्थान, क्योंकि एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है तो आपको करवाना थोड़ा जरूरी है। पांडवों में एक वर्ष का अज्ञातवास कहाँ पे बिताया था? बेराट जयपुर में, आहड़ उदयपुर में, उलुक प्रदेश में या पुष्कर में? क्या बात है। अरे गुरुजी क्या प्रश्न लेके आए, गजब का प्रश्न है, और शेयर नहीं कर रहे हो, ये गलत बात है बेटा। शेयर कर दे दिनेश, दिनेश बेटा शेयर कर दे। और यहाँ पे क्या हो जाएगा बताओ जल्दी गुरुजी? यहाँ पे हो जाएगा बेराट, और बेराट सभ्यता कहाँ है? ये आपकी जयपुर में। क्या बात है गुरुजी, बेराट की गंगा, बाण गंगा, अर्जुन की गंगा किसको कहते हैं? बेराट नदी को। पुरातत्व के महत्वपूर्ण स्थान सोती कहाँ पे हैं गुरुजी? क्वेश्चन नंबर बाईस, और बाईस का यहाँ पे हो जाएगा कहाँ पे है आपकी ये सभ्यता, सोती सभ्यता कहाँ है? तो आपकी बीकानेर में। ध्यान रखना, एग्जामिनर आपका सभ्यता से प्रश्न डालेगा एक। राजस्थान मुख्यमंत्री ने अक्टूबर 2014 में किसकी रिफाइनरी उद्घाटन किया था? अरे मुख्यमंत्री की बात करें, पेट्रोल की, जैतून की, अंडरी तेल की या वनस्पति घी की? क्या बात है। और तेईस, और तेईस में तो सबका स्टाल आ गया भाई, जैतून की। क्या बात है गुरुजी, यहाँ पे बी हो जाएगा मुख्यमंत्री अक्टूबर 2014 में। और आपका एग्जाम भी अक्टूबर में हो रहा है तो प्रश्न आ सकता है बेटा, अक्टूबर के रिलेटेड है ना। राष्ट्रीय बीजीय मसाला अनुसंधान केंद्र कहाँ पे? सांगानेर जयपुर में, तभी अजमेर में, मथानिया जोधपुर में, आबू रोड सिरोही में। क्या बात है, बीजीय मसाला।
हैं। और 24 का यहाँ पे बिल्कुल आपका करेक्ट हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल बी तिबी अजमेर के अंदर है। चलो भाई मथानिया जोधपुर की तो मिर्च प्रसिद्ध है। चलो भाई अगला कि शुष्क वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? बांसवाड़ा, जैसलमेर, डूंगरपुर, जोधपुर। क्या बात है, गजब का प्रश्न। 25 का आपका हो जाएगा जोधपुर में। कहाँ पे है? जोधपुर में। अगला प्रश्न कि रूपायन संस्थान कहाँ स्थित है? तिलोनी अजमेर में, बोरुंदा जोधपुर में, चोमू जयपुर में, गोगुंदा उदयपुर में। क्या बात है, रूपायन संस्था सबको पता है यार, हैं। 26 का और 26 का यहाँ पे हो जाएगा बोरुंदा जोधपुर के अंदर रूपायन संस्था। क्या बात है गुरुजी, मजो आ गयो, दिल गार्डन गार्डन होते हैं जब आप क्लास लेते हैं ना, दिल गार्डन गार्डन होते हैं। जनवरी को गार्ड ऑफ ऑनर का नेतृत्व करने वाली पहली महिला कौन थी? पूजा शर्मा, पूजा ठाकुर, मैथिली जैन या मैथिली जैन। क्या बात है, ये सेम ऑप्शन है ना दोनों के अंदर। इसके अंदर आपको बोनस मिलूँ क्या? अरे गुरुजी इसके अंदर बोनस दे दो। अरे बोनस किस बात का? इसका तो हो जाएगा पूजा ठाकुर, ठीक है ना, इसका बिल्कुल आपका बी हो जाएगा पूजा ठाकुर। बोनस चाहिए इनको, हैं। चलो अगला, राजस्थान में हाल ही में पद्म पुरस्कार से पाने वाले हैं ए एम मेहता, महेश्वरी सोनी, राजेश केटचा, उपयुक्त सभी। और क्वेश्चन नंबर 28, और यहाँ पे आपका हो जाएगा उपयुक्त सभी। हाल ही में इन्होंने भी, इन्होंने भी, इन्होंने तीनों ने क्या है पद्म पुरस्कार प्राप्त किया था। चलो भाई अगला प्रश्न, फरवरी 2014 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने राजस्थान की किस जगह पर हड़प्पा युग मोहरी प्राप्त की थी? आहड़ उदयपुर में, पुष्कर अजमेर में, कर्णपुरा हनुमानगढ़ में, सांभर जयपुर में। क्या बात है, गजब, अरे भाई गजब का प्रश्न है। इसका तो क्या हो जाएगा 29, यहाँ पे आपका हो जाएगा कर्णपुरा आपका हनुमानगढ़ में, बिल्कुल आपका सी। और मेरी बात करो सी ई टी क्या होती है गुरुजी? सी ई टी। और ये सी ई टी एस ऐसा एग्जाम हो गया, उसके बारे में एक आपको वीडियो डालूंगा। ये आपको बी एस टी सी करने के बाद भी आपको सी ई टी फाइट करनी होगी। यदि ट्वेल्थ पास और बारहवीं पास कर रखी है तो आपका सी ई टी का नोटिफिकेशन आपका भी बहुत जल्दी आएगा। और जिस विद्यार्थी ने बी ए फाइनल कर रखी है, B S C, B, B S C कर रखी है, उनके लिए अभी फॉर्म चल रहे हैं सी ई टी के, और फरवरी में एग्ज़ाम है और आपका सिलेबस भी काफ़ी लंबा चौड़ा है, तो आप सी ई टी की तैयारी भी आपको बेहतरीन से बेहतरीन करनी होगी। ये सी ई टी क्या होती है उसके बारे में वीडियो डालूंगा। और जितने भी बी एस टी सी वाले विद्यार्थी मेरा वीडियो देख रहे हैं ना, आप सभी को B S T C fight कर, सॉरी, सी ई टी फाइट करनी होगी। सर ये सी ई टी क्या होती है? सी ई टी का एक ऐसा प्री एग्ज़ाम होता है जिसके अंदर आप पास हो गए तो आप एक साल के अंदर जितने भी वैकेंसी निकलेगी ना आपके लेवल पर, उसमें आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। और यदि आप सी ई टी में पास नहीं होते, पास नहीं होते तो आप एक वर्ष के भीतर आप कोई सा भी फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हो, चाहे आपके 10वीं में अट्ठानवे परसेंट क्यों नहीं हो, चाहे 12वीं में आपके 99% क्यों नहीं हो, तो भी आप फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हो। कितना भी इंटेलिजेंट बच्चा होगा ना, उसको सी ई टी फाइट करनी होगी। और यदि सी ई टी पास करता है तो एक साल के भीतर जितनी भी वैकेंसी आएगी उसमें वो फॉर्म अप्लाई कर सकता है उसके लेवल पे।
और यदि वो सीईटी में फेल हो जाता है तो एक साल के अंदर जितनी भी वैकेंसी आएगी उसमें वो फॉर्म अप्लाई भी नहीं कर पाएगा, चाहे पाँच सौ रुपये की जगह हज़ार रुपये भी ई मित्र वाले को दे देगा तो आपका फॉर्म अप्लाई नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा। तो उसके लिए आप जैसे ही आपका BSTC का एग्ज़ाम होता है उसके बाद तुरंत वापस आप सीईटी में लग जाना। और सीईटी की सारी की सारी क्लास में लगा रहा हूँ, ऐप लॉन्च कर रहा हूँ, Udaipur Classes के नाम से मैं ऐप लॉन्च कर रहा हूँ, उसके ऊपर मैं आपको टेस्ट करवा दूंगा और आपको वहाँ पे आपको मॉडल टेस्ट पेपर डालूंगा, वहाँ पे आपको नोट्स डालूंगा, वो वहाँ पे क्लासें लूँगा, सारा का सारा मैटर कंटेंट देने वाला हूँ, ठीक है। तो आपको BSTC एग्ज़ाम होते ही आपको वापस सीईटी की तैयारी करना शुरू कर देना, क्योंकि सीईटी में कंप्यूटर आएगी, रीजनिंग आएगी, हिंदी आएगी, इंग्लिश आएगी, साइंस आएगी, राजस्थान जीके आएगा, इंडिया जीके आएगा, तो लंबा काफ़ी अच्छा भंडार आपका सिलेबस है, आरएस लेवल का प्री का सिलेबस है, तो आपको है ना अच्छी से तैयारी करनी होगी तभी आप सीईटी फाइट कर पाओगे। और सीईटी एक ऐसा एग्जाम है, एक साल के अंदर आपकी हर एक साल आपकी सीईटी आएगी और उस साल आप सीईटी पास नहीं करते हो, यानी 2022 वाले इसमें, तो 2022 में जितनी भी वैकेंसी आएगी उसमें आप फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाओगे, ये गारंटी है। तो आपको सीईटी में पास होना जरूरी है, ध्यान रखना। BSTC में आपका सिलेक्शन होता है अच्छी बात है, तो भी आपको सीईटी का फॉर्म अप्लाई करना होगा। और सीईटी आप BSTC में पास नहीं होते तो भी आपको सीईटी का फॉर्म अप्लाई करना और सीईटी में को पास करनी। सीईटी को पास नहीं करोगे तो आप कोई सा भी एक साल के अंदर आप कोई सा भी एग्जाम नहीं दे पाओगे, ठीक है ना। ये आपके लिए सूचना थी। हाँ, अगला प्रश्न, इसका तो बिल्कुल आपका सी हो जाएगा। अगला प्रश्न, जैसलमेर के पालीवाल ब्राह्मणों द्वारा विकसित मौलिक पारंपरिक वर्षा जल संचयन का नाम क्या है? बावड़ी, खंडीन, कुंड या उकेरी? क्या बात है। क्वेश्चन नंबर तीस, और यहाँ पे हो जाएगा आपका खंडीन, खडीन, खडीन, बिल्कुल ठीक है ना, यहाँ पे बिल्कुल आपका बी। अगला प्रश्न, पद्मिनी किसकी पुत्री थी? क्या बात है, अरे गुरुजी क्या गजब का प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, और यहाँ पे क्या हो जाए, क्वेश्चन नंबर बत्तीस की बात करें, क्वेश्चन नंबर बत्तीस की बात करें, क्वेश्चन नंबर बत्तीस आपका क्या हो जाएगा, पद्मिनी किसकी थी? तो ये आपकी थी बिल्कुल आपका सी, सी दीप नरेश गर्दन सेन की पुत्री थी। अगला प्रश्न, डाबड़ा किसान आंदोलन डीडवाना नागौर और तेरह मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस में कौन सा शहीद हुआ था? चुनीलाल। और ये प्रश्न आया था BSTC 2018 में प्रश्न आया हुआ है, प्रश्न इसको देख लेना अच्छी तरह से। तो डाबड़ा वाला प्रश्न 2018 में आया हुआ है, तेरह मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस में कौन सा शहीद हुआ था? तो वो हुए थे आपके चुनीलाल शर्मा। इसका बिल्कुल एक करेक्ट आंसर। अर्पण का, दिनेश का, ललिता का, सुरेश का, बनवारी का, योगेश का, मोनिका का, नकिता का, राहुल का, अंकित का, सबका सही आ रहा है, ठीक है। हाँ, राजस्थान की एक वह रियासत कौन सी जिसने अपने राज्य में पूर्ण उत्तरदायी शासन को स्थापित चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को ही कर दिया था? तो वो आपकी है थी शाहपुरा रियासत, बिल्कुल। और शाहपुरा रियासत ऐसी है जो आपकी, बताओ कौन सी रियासत थी? सबसे छोटी रियासत है। सबसे छोटी रियासत आपकी शाहपुरा, सबसे बड़ी रियासत आपकी मारवाड़ रियासत, सबसे पुरानी रियासत आपकी मेवाड़ रियासत और सबसे नवीन रियासत आपकी झालावाड़, ठीक है, सब ध्यान रखना।
राजस्थान में पहली बार सती होने की जानकारी किस शिलालेख से मिलती है जिसमें सेनापति राणुका के साथ उसकी पत्नी संपत्ति देवी सती हुई थी? ये कौन से शिलालेख में? चावंड में, गठियाला में, गोसुंडी में, एरण में। तो यहाँ पे पैंतीस का क्या हो जाएगा? यहाँ पे गुरुजी यहाँ पे हो जाएगा घटियाल शिलालेख। क्या बात है गुरुजी, यहाँ पे बी आ गया। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपके सामने, सोरठा छंद और मानरांग किस बोली का शिल्प विशेषता है? मारवाड़ी, मेवाती, बागड़ी, ढूंढाड़ी। तो ये आपकी क्या हो जाएगी? ये आपकी हो जाएगी मारवाड़ शैली की शिल्प कला शैली है, ठीक है। अगला प्रश्न, बुलाक, वेग, बारी, चुनी, चोप आभूषण शरीर के किस अंग पर पहने जाते हैं? चोप, क्या बात है, चुनारी, बोरी, बारी हैं, और ये सभी के सभी कहाँ पे हैं? बारी आपकी नाक में पहनी जाती हैं गुरुजी, कहाँ पे? नाक में लौंग हैं, ठीक है ना। बाली, निमोली हमले नक्शा आभूषण है, नक्संग, क्या बात है। और ये कहाँ के हैं? अड़तीस। और ये आपका है गले के आभूषण है, क्या बात है गुरुजी, क्या प्रश्न लाए हो, क्या दिल गार्डन गार्डन हो जाता है। मुगलों ने राजस्थान के कितने परगणों में विभक्त किया था? एक सौ सत्तानवे, एक सौ सैंतालीस, एक सौ उनपचास या दो सौ सात। तो इसका हो जाएगा एक सौ सत्तानवे। यहाँ पे सबका सब ए आ रहा है। वाल्टरक्त की हिताक्रणी हितकारिणी सभा का प्रथम सम्मेलन अठारह सौ अट्ठासी में कहाँ पे हुआ? अजमेर, उदयपुर, जयपुर, जोधपुर। तो चालीस का क्या हो जाएगा गुरुजी? आपका हुआ था अजमेर के अंदर, कहाँ पे? अठारह सौ अठारह में प्रथम सम्मेलन, ठीक है। दशहरे के अवसर पर कौन सी पगड़ी बांधी जाती है? दशहरा। और दशहरा कहाँ का प्रसिद्ध है गुरुजी? ये कोटा का प्रसिद्ध है दशहरा, ठीक है ना। और मंदिर, मोठड़ा, लहरियो, केसरी पगड़ी। तो दशहरा के दिन कौन सी बताओ? इकतालीस का यहाँ पे हो जाएगा मदिल की पगड़ी बांधी जाती है, क्या बात है। केसरिया आओ नी पधारो मारे देश हैं आवांगा, ठीक है। नांदला जिस पर दाबू प्रदंत की छपाई की जाती है वो काम का प्रसिद्ध है? झालावाड़, भीलवाड़ा, टोंक, बीकानेर। नांदला, तो नांदला आपका भीलवाड़ा, भीलवाड़ा का प्रसिद्ध है, ठीक है ना। भीलवाड़ा वाली मिल जाएगी तुझे, चिंता मत कर, एग्जाम फाइट कर ले। नेवल की पूजा की जाती है, नेवल की, नेवल अष्टमी, निडर नवमी, श्रवण बदनी या बी और सी दोनों, बी और सी दोनों। तो यहाँ पे अड़तालीस का क्या हो जाएगा? यहाँ पे हो जाएगा सी, सॉरी बी और सी दोनों, ठीक है ना। यहाँ पे बिल्कुल आपका डी करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न, हाँ अगला प्रश्न, माहेश्वरी समाज में राखी किस दिन होती है? माहेश्वरी में अपने तो होते हैं श्रावण पूर्णिमा को है। श्रावण में हरे नाग ने छोटी की रक्षा की है, रक्षा की। रक्षाबंधन अपना आता कब आता है? श्रावण पूर्णिमा को। परंतु माहेश्वरी समाज में राखी कब आती है? तो वो गुरुजी कब आती है बताओ? चौवालीस का यहाँ पे हो जाएगा भाद्रपद, भाद्रपद शुक्ल पंचमी को आती है, ठीक है ना। अपनी आती है श्रावण पूर्णिमा को।
केला देवी का मंदिर के सामने किसकी छतरी है? तो बोहरा की छतरी है। गुरुजी इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है, यहाँ पे ए करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न, ऐसी कौन सी लोक देवता है जिसकी भक्तों की इच्छा के अनुसार जल मंदिर का चरणामृत मिल दिया जाता है? चरणामृत जल का, तो वो है आपकी शीला देवी। और शराब का कहाँ मिलता है? शराब का मिलता है आपके जीर्ण माता, शराब, ठीक है ना। शराब का शरणामृत का मिलता है आपका जीर्ण माता सीकर में, रेवासा सीकर में है। और आपका जल का मिलता है शीला देवी आपका, ठीक है। देव बाबा का मंदिर कहाँ है? देव बाबा गुजर और मीणा जाति क्या है, इष्ट देवता हैं, कुल देवता हैं, क्या है बताओ जल्दी से। और ये ग्वालों के भी देवता हैं, ग्वालों के भी देवता हैं, परंतु देव बाबा का मंदिर है कहाँ है? नंगला जहाज भरतपुर। क्या बात है गुरुजी, आप ये अच्छा बता दिया हमारे को, एक प्रश्न भी गलत नहीं होना चाहिए। किस लोक देवता ने जिंदराव खींची को मारा था? जिंदराव खींची पाबू जी के बहनोई थे। पाबू जी की बहन कौन सी थी? सोहनबाई। और सोहनबाई के पति कौन थे? जिंदराव खींची, ठीक है। जिंदराव खींची को किसने किसने मारा था? मारा की बात कर रहे हैं, मारने वाला जिसकी पूजा हिमाचल प्रदेश में बालकनाथ के रूप में होती है, तो रूपनाथ जी जड़ा जी ने किसको मारा था? इन्होंने मारा था किसको? जिंदराव खींची को मारा था, हैं, अपने भतीजे का, हैं। बाला लिए अश्वरोही बाई और झुकी हुई पाग किसकी लोक देवता की है? पाबू जी का जन्म बारह सौ उनचालीस क्षेत्र में कोलमड़ फलोदी जोधपुर में हुआ। पिताजी का नाम दांदल जी राठौड़, माता का नाम कमला देव, पत्नी का नाम सुकरदेव फुलमदेव, सखी का नाम देवलसरणी, घोड़ी का नाम केसर कालमी, बहनोई जिंदराव खींची, उपनाम उठो के देवता, गौरक्षक देवता, प्लेरक्षक, लक्ष्मण के अवतार, हाड़ फड़ आदि नाम से जाना है। पाबू जी की पगड़ी बाई और झुकी है, तो यहाँ पे आ गए ना, पाबू जी की पगड़ी किसकी है? बाई और झुकी हुई है, तो यहाँ पे बिल्कुल आपका बी हो जाएगा। और इनका प्रतीक भी क्या है? बाला। चलो गुरु जी यहाँ पे बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। और आज का यह आखिरी क्वेश्चन है, इसका आंसर बताओ जल्दी से। हाँ, इसका आंसर मैं कमेंट के माध्यम से इसका आंसर लूँगा कि कितने विद्यार्थी इसका आंसर सही कर पाते हैं, और मुझे बताइए कि आपके उन 50 में से, आपके 50 में से कितने क्वेश्चन आपके सही हुए। जल्दी से जल्दी कमेंट के माध्यम से करें और इसका आंसर मैं वीडियो के कमेंट के नीचे करना, बाद में वीडियो पूरा होने के बाद, ठीक है। ऑफलाइन में आपको कमेंट करना, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। और मिलते हैं शाम को एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।